नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel civilengineerstactics में। आज की इस वीडियो का टॉपिक रहने वाला है एक्सावेशन। हमने कल वाली वीडियो पर आपको बताया था कि हमने मार्किंग की है, सूत बांधकर और चूना लगाकर हमने अपनी मार्किंग कर ली थी और मार्किंग के अंदर अंदर हमने अपना Excavation work स्टार्ट कर दिया है। तो हम रोड लेवल से ढाई फीट नीचे गए हैं। दोस्तों, हमने अपने कॉर्नर को नहीं छेड़ा है, कॉर्नर पॉइंट को भी नहीं छेड़ा है। हमने थोड़ी सी जगह छोड़कर हमने Excavation की है और हमने रोड को भी नहीं छेड़ा है। रोड के अंदर अंदर हमने अपना वो मार्किंग कर ली थी। अब हम देख रहे हैं कि हमारा जो Excavation का वर्क है वो कितना है। मतलब हम कहने का ये मतलब है कि हम सूत बांध कर देख रहे हैं कि हमको और कितना कितना छीलना पड़ेगा। हमने रोड से अंदर की तरफ Excavation की है और अगर हमको जहाँ पर लगता है कि हमारा मिट्टी और छिलेगा, मिट्टी और उतरेगा, तो हमने वहाँ पर मैनुअल हम वहाँ पर उतारेंगे मिट्टी को, क्योंकि ये रॉ जो ये सड़क है तो साथ वाले भाई साहब की ने अपना ज़मीन से रास्ता दिया हुआ है, तो इसलिए हम इसको नहीं छेड़ सकते, नहीं तो हमारा काम रुक सकता है। आइए मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे बंदे आगे लगे हुए हैं मैनुअली। ये देखिए दोस्तों, जहाँ पर हमारा मतलब ये देखिए जहाँ पर हमारा पॉइंट था, हम वहाँ पर मैनुअली कर रहे हैं ये काम, मैनुअली मिट्टी हटा रहे हैं और छेड़ा हमने रोड को नहीं छेड़ा और हमारे जो पक्के पॉइंट हैं जो उसको भी नहीं छेड़ा। अगर बाई चांस ये हमारा पॉइंट हिल जाता तो हमने अंदर की तरफ बुर्जी बनाई हुई इक्कीस फुट पे। ये देखिए दोस्तों, हमने ये हमारा पॉइंट है इक्कीस फुट, हमने वहाँ पर हमारा वो पॉइंट आएगा। हमने एंट्रेंस पर अपना रास्ता छोड़ दिया है मटेरियल के आने जाने के लिए, इसको हम बाद में करेंगे। तो यहाँ पर हमारा यहाँ से ये रोड है और ये इस रोड से यहाँ पर हमारा अंदर मटेरियल आएगा और हमने उस तरफ से भी Excavation की है, आप देख सकते हैं। मैं जूम करता हूँ, ये देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पर भी Excavation की है और ये है दो किले बाउंड्री है इसकी। तो जैसे जैसे इसका काम चलेगा मैं वैसे वैसे वीडियो बनाता रहूँगा, आपको पता लगता रहेगा कि अगला प्रोसीजर क्या है boundery wall का। तो कल हम नई वीडियो लेके आएंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।